नमस्कार, मैं dr.govind sharma आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी का हार्दिक इस्तकबाल है प्रज्ञान ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर, और आप सभी को मेरी तरफ से आपके भविष्य के लिए और आपके एग्जाम के लिए ढेरों शुभकामनाएं। कुछ हमारे मित्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मोतीलाल जी गुड इवनिंग आपको भी। प्रियंका जी नमस्ते, कैसे हैं आप? ठीक हैं? Suman ji good afternoon. Asha ji बिल्कुल राम राम। आशा जी आप कैसे हैं सब ये बताते रहिए मुझे। Taravati ji good evening, Preeti Sharma good evening, और धनेश शर्मा गुरुदेव को प्रणाम। बिल्कुल धनेश, गॉड ब्लेस यू। आप सभी लोगों का मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि आप सबको विदित है कि हमारा ये जो सेशन है ये आज से हम economics को स्टार्ट कर रहे हैं। Economics का बेसिक इंट्रोडक्शन आपके सामने लेकर आ रहे हैं, और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, राज शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हेलो राज, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं जल्दी से आपकी शादी हो जाए। Ramesh Meena ji very good evening. Hetram ji Ram Ram, बिल्कुल आपको भी, आप सभी को। और जैसा कि मैं देख पा रहा हूं बहुत से लोग हमारे मित्र जुड़ रहे हैं हमारे साथ। और Dinesh Saini good evening, good evening Dinesh ji, good evening. और बहुत से लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, मुझे बहुत खुशी हो रही है इस चीज़ को देखकर कि आपके अंदर economics पढ़ने का जो जोश है, जो जज्बा है, वो बहुत शानदार है, और आपके इसी जज्बे को मैं सलाम करता हूं। तो आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया। पहले आप मुझे ये बताइए, am I audible to all of you? क्या आप सभी मुझे सुन पा रहे हैं या नहीं, ये आप बताइए मुझे। सूर्य शेरावत गुड इवनिंग कह रहे हैं हमें। सूर्य जी आपको भी गुड इवनिंग, और आप सभी को आपकी परीक्षा के लिए भी ढेरों शुभकामनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस गर्मा गर्म सेशन को एक शानदार ठंडी शुरुआत के साथ, लेकिन एक बहुत ही ग्लोरियस इंपैक्ट आज आना चाहिए टॉपिक का। और आज टॉपिक हम पढ़ेंगे economics. Economics हिंदी में इसका नाम है अर्थशास्त्र। हिंदी में इसको बोलते हैं अर्थशास्त्र। और मैं हूं आपके साथ dr.govind sharma। दोस्तों, economics, अर्थशास्त्र, ये जो विषय है, ये विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों? देखिए, अगर आरपीएससी की बात करें, आप मेरी तरफ देखते रहिए, तो आरपीएससी एक एग्जाम कंडक्ट करता है राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस आरएएस के नाम से। उसमें प्रीलिम्स में, प्रीलिम्स में अगर आप देखें प्री में, तो प्री में 150 में से मोटे-मोटे 30 क्वेश्चन लगभग अप्रॉक्सीमेटली economics से आते हैं।
और अगर मेंस की बात की जाए, मैं अगर आपसे बात करूँ मेंस की, तो 80 नंबर का सेक्शन मेंस में लगभग 80 से ज्यादा का भी हो सकता है, economics कवर अप करता है। 80 नंबर से ज्यादा का सेक्शन economics कवर करता है मेंस के अंदर। ये मैं बात कर रहा हूँ आरपीएससी के आरएएस परीक्षा की। तो अगर आप गौर फरमाएँगे प्रीलिम्स के 30 क्वेश्चंस के ऊपर और मेंस के 80 नंबर के ऊपर, तो ये मान के चलिए कि बहुत से विद्यार्थी ऐसे हैं इस दुनिया में, बहुत से विद्यार्थी ऐसे हैं जो ये पहले से ही मन बना के जाते हैं कि मैं economics को छोड़ूँगा, मुझे economics के क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने हैं। बहुत से विद्यार्थी हैं, मैं जब बहुत से बच्चों के साथ लाइव सेशन करता हूं या ओपन सेशन करता हूं तो बच्चे मुझसे जुड़ते हैं। Sangeeta ji good morning, sorry good evening, Asha ji good evening, Hetram ji good evening. तो बहुत से बच्चे जब मुझसे मिलते हैं तो वो ये कहते हैं कि सर और सब तो ठीक है, बस economics का थोड़ा सा बिगड़ गया। तो वो बिगड़ क्यों गया वो भी हम चर्चा करेंगे, और उस बिगड़े हुए को कैसे सुधारना है वो भी हम आपके साथ चर्चा करेंगे। तो पहले आप इस विषय का वेटेज देखिए, इस विषय की सीरियसनेस, गंभीरता को समझिए कि ये विषय हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसको पढ़ेंगे तो ही सिलेक्शन होगा, पर मैं ये जरूर कह रहा हूँ कि इसको नहीं पढ़ेंगे तो सिलेक्शन बिल्कुल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि 80 नंबर सीधा आपको मेंस में क्लिक करेगा आरएएस के। अच्छा, दूसरी तरफ सब गौर फरमाएँगे इधर ध्यान से। दूसरी तरफ बात करें यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की, यूपीएससी की, तो यूपीएससी के अंदर एक परीक्षा होती है आईएएस के लिए, सिविल सर्विस एग्जामिनेशन। वहाँ पर प्रीलिम्स की बात करें तो 100 में से 100 में से 18 या 20 क्वेश्चन economics के आते हैं। आप देख सकते हैं 100 में से 18 या 20 क्वेश्चन economics के आते हैं। और मेंस की अगर बात की जाए, मेंस की अगर आप यहां पर मोटे-मोटे तौर पे मेंस की बात करें तो 100 से 150 नंबर का, 150 मार्क्स का जो मटेरियल है मेंस में वो economics से आता है। ये आपको देखना है कि अगर आप देखें तो आईएएस के प्रीलिम्स के लिए 100 में से 18 क्वेश्चन या लगभग 20 क्वेश्चन, पिछली बार तो 22 क्वेश्चन थे, इस बार 18 क्वेश्चन आए, पिछली बार 22 क्वेश्चन आए थे 2019 में, और 2018 में 26 क्वेश्चन थे, 2016 में 17 क्वेश्चन थे, 2015 में फिर से 23 क्वेश्चन थे और 2018 की बात करें तो 24 क्वेश्चन Economics से थे। यूपीएससी की परीक्षा आईएएस के अंदर प्रीलिम्स में 100 में से 18 या 20 क्वेश्चन एवरेज आते हैं हर साल। इस साल 18 आए हैं जो अभी 4 अक्टूबर को परीक्षा हुई है। और मेंस के अंदर 150 नंबर का मोटा मोटा Economics वहां पे आपसे डायरेक्ट पूछा जाएगा। अब आप गौर फरमाइए आरपीएससी के ऊपर, तो अगर आप देखें इधर आरएएस में तो यहां पर प्रीलिम्स के 30 क्वेश्चन फंसेंगे 150 में से, 150 में से 30 क्वेश्चंस आपको फंसेंगे यहां पे स्टार्टिंग में ही। सीएल मीना जी और मोतीलाल जी शुक्रिया। सीएल जी गुड इवनिंग, बहुत बहुत अच्छा लग रहा है मुझे आपके साथ और ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं live class में सब मेरे सामने ही बैठे हैं और बहुत अच्छा आज अनुभव हो रहा है मुझे। और टॉपिक भी बहुत खतरनाक है, तो अपनी एकाग्रता को भी बनाए रखें। तो प्रीलिम्स की बात करें तो प्रीलिम्स में आप खुद देखें कि 150 में से 30 क्वेश्चन आरएएस की प्रीलिम्स की यानी जो प्रारंभिक परीक्षा है उसमें पूछे जाते हैं और मेंस परीक्षा में 80 नंबर का सिलेबस Economics का है। तो अब आप ये देखिए कि 150 में से 30 क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ रहे हैं और 80 नंबर का वेटेज इधर आपको यहां मिलेगा। मलखान जी को good evening, good evening Malkhan ji. और इधर आप अगर यूपीएससी का सेक्शन देखें तो यहां पे भी आप देख सकते हैं कि इस सब्जेक्ट की क्या विशेषता है। अच्छा, economics is totally just like mathematics. जैसे आपने कक्षा 10 तक, कक्षा 12 तक ये सुना होगा कि आपके दोस्तों को देखा होगा या आप, आप, आप आशुतोष जी राम राम आपको भी, या आपके दोस्तों में या आपके खुद के कभी गणित में 100 में से 100 नंबर आए होंगे। ऐसा बहुत अमूमन होता है गणित में। और या फिर आपने देखा होगा कि अगर कोई गणित में आपको सवाल आ रहा है तो फिर उसका पूरा मार्क्स ही आपको मिलेगा और अगर नहीं आ रहा तो फिर तो जीरो ही मिलेगा। Economics बिल्कुल सिमिलर मैथमेटिक्स की तरह है, बिल्कुल वही नेचर है इसका भी कि अगर आपको ये विषय आ, समझ में आ गया या इस विषय की गहराइयों में आप उतर गए या कॉन्सेप्ट आपने बिल्ड कर लिए इस विषय के अपने अंदर, तो ये मान के चलिए कि ये जो प्रीलिम्स में 30 क्वेश्चन आ रहे हैं, इनमें से 30 में से 30 की गारंटी तो मैं कभी नहीं लेता हूं, लेकिन हाँ इतनी है कि 30 में से 26 या 28 क्वेश्चन आप बिना पेन को रोके, बिना पेन को रोके सॉल्व कर देंगे, ये मेरी गारंटी है। और यूपीएससी की बात की जाए तो वहां भी, वहां भी आप 18 या 20 क्वेश्चन में से 16 या 17 क्वेश्चन बिना पेन को रोके सॉल्व कर देंगे। ये कॉन्फिडेंस आप में बिल्ट होगा मेरे कारण, और मुझे विश्वास है कि मैं ऐसा कर सकता हूं, इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूं। और ऐसा हो चुका है, बहुत लोगों के साथ कर चुका हूं, इसलिए मुझे पता है। आप देखें इस बार 18 क्वेश्चन आए हैं प्रीलिम्स में Economics के, उसमें से 16 क्वेश्चन मेरे नोट्स से आए हैं।
और ये सब बातें स्टूडेंट्स हमें बोलते हैं आके कि सर ऐसा हुआ है तो हमें रिवर्ट होता है, ठीक है, इसलिए पहले ऐसा हो चुका है, इसलिए मैं इस विश्वास से कह रहा हूं कि आगे भी ऐसा होगा कि आप 30 में से मोटे-मोटे तौर पे देखा जाए तो 26-27 क्वेश्चन इजीली सॉल्व करके आ जाएंगे। एक दो क्वेश्चन अपवाद होते हैं, और अगर आप ढंग से अच्छे से मेरे साथ जुड़े रहे और, अ, अच्छा प्रैक्टिस, रिदमेटिक प्रैक्टिस आपने किया तो हो सकता है आपका 30 में से 30 क्वेश्चन भी सही हो जाए। कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि economics है ये, यहां पे ये फायदा है। अब आप खुद सोचिए कि आपका ये 30 क्वेश्चन जो यहां सही हो रहा है ये आपका प्रीलिम्स क्लियर कराने में कितना बड़ा भूमिका निभाएगा। उसके बाद बात करें मेंस की, तो आप खुद देखिए आपका पेपर 4 जो होता है, आशुतोष जी कह रहे हैं सर इस बार आईएएस में बेसिक क्वेश्चन नहीं प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछे गए थे। आशुतोष जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। Ashutosh ji, this economics is totally practical. आप मेरे साथ पहली बार जुड़े हैं इसलिए आपको पता नहीं चल रहा, मैं खुद एक प्रैक्टिकल इंसान हूं और अभी जब हम स्टार्ट करेंगे तब आप देखेंगे कि मेरे जो एग्जाम्पल्स हैं वो बहुत प्रैक्टिकल हैं, तो आपको भी प्रैक्टिकली होके ही पढ़ाया जाएगा। डोंट वरी आशुतोष जी। लेकिन मुझे खुशी है इस बात की कि आप पेपर एनालिसिस करते हैं, क्योंकि आपका सबसे अच्छा दोस्त अगर कोई है इस प्रिपरेशन के दौरान तो वो दो दोस्त हैं आपके, एक सिलेबस और एक लास्ट ईयर के आए हुए क्वेश्चन पेपर्स। ये आपके दोस्त हैं इस परीक्षा की तैयारी के लिए। तो आशुतोष जी बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया। दिनेश सैनी जी सर मेरे तो 55 आए हैं मैथ में। अ, दिनेश जी आपकी मैथ बहुत वीक है, थोड़ा और ट्राई कीजिए मैथ को अच्छा करने का। प्रियंका जी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। प्रियंका जी स्वागत है आपका इस लाइव सेशन में। गुड इवनिंग, आपको मेरी तरफ से ढेरों शुभकामनाएं। तो आइए वापस चलते हैं इस तरफ, बहुत से बच्चे जुड़ रहे हैं और सभी का स्वागत है। आशुतोष जी कह रहे हैं जी सर, बिल्कुल आशुतोष जी बिल्कुल बिल्कुल। तो 80 नंबर, जैसा कि मैं बात कर रहा था कि आपका मेंस का पेपर 4 होता है आरएस का, उस मेंस के पेपर 4 में एक इंग्लिश होता है सब्जेक्ट, वो खुद 80 नंबर का है। तो आप देखिए एक सब्जेक्ट के बराबर वेटेज रखता है ये विषय। और मैंने क्या कहा, अगर आप बिल्कुल ऑथेंटिक हैं, आप बिल्कुल पढ़े हुए हैं सब्जेक्ट को, तो 80 में से 80 ही आएगा। अगर आपको economics का प्रश्न नहीं आ रहा तो फिर आपको जीरो मिलेगा वहां, या माइनस में मार्क्स मिलेगा, यह तय बात है। और अगर आ रहा है और पढ़ा हुआ है और समझा हुआ है, कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो 80 में से 80 ही आएगा। और यही कारण है जब आप बहुत से सेलेक्टेड कैंडिडेट से बात करते हैं, जो टॉप रैंकर से आप बात करते हैं, आपकी रैंक बना के कौन देगा? सिलेक्शन लेना अलग बात है, रैंक लाना अलग बात है। आपकी रैंक कौन लाके देगा? Economics.
रैंक डिसिसिव सब्जेक्ट है ये, रैंक डिसाइड करती है। मोतीलाल जी बहुत बहुत धन्यवाद। कुलदीप जी शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए। कुलदीप जी मैं आपका आभारी हूं, आप सभी लोगों का। और वीरा राम जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, वीरा राम जी को भी नमस्कार। बीपी सिंघानिया जी को भी आ, मेरी तरफ से नमस्कार। बीपी सिंघानिया जी शुक्रिया जुड़ने के लिए। यादव सर भी गुड गुड, बहुत बढ़िया, धन्यवाद यादव जी, बहुत अच्छा, आपके साथ जुड़ के मजा आ रहा है। तो बहुत बढ़िया Kuldeep ji, thank you so much guys आप सभी को जुड़ने के लिए। तो this is rank decisive subject, आपका रैंक डिसाइड करेगा, ये बताएगा आपको कि आप एसडीएम बनेंगे या फिर आप असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस बनेंगे या फिर आप तहसीलदार बनेंगे या फिर आप क्या बनेंगे। रैंक आपका डिसाइड करता है ना, तो ये सब्जेक्ट रैंक देता है आपको। जैसे आपने सुना होगा कि परसेंटेज मैथमेटिक्स बनाती है, गणित में सौ में से सौ आ गए मतलब परसेंटेज अच्छा बिल्टअप हो गया, तो वैसे ही economics है। और आप जब मैं आ, बनी बेनीवाल जी जुड़े हैं अभी अभी, अनिल जी जुड़े हैं, आप दोनों को शुभकामनाएं, राम राम, गुड इवनिंग, बहुत बढ़िया। और जब आप देखेंगे किसी टॉपर से, किसी सेलेक्टिव स्टूडेंट से आप बात करेंगे, जैसा कि मेरा अनुभव है, मैंने आ, काफी बात किया है, तो मैंने एक बात नोटिस की है, उनका economics बड़ा सॉलिड था। उनकी जो economic की जो पकड़ थी उनकी सब्जेक्ट पर, वो बहुत ग्रिप थी, बहुत बहुत मजबूत ग्रिप थी। और इतनी मजबूत ग्रिप थी, इसी कारण से उनका रैंक अच्छा रहा। और मैंने जब मुझे इस बात का पता चला तो जिनका रैंक नीचे था मैं उनके पास गया और जब मैंने उनसे economics के बारे में बात करी तो वो मुझे डरे हुए दिखाई दिए कि सर economics से मुझे बहुत डर लगता है, economics बहुत बेकार सब्जेक्ट है। तो मैं वहीं समझ गया कि इसका रैंक क्यों 102 आया है और उसका रैंक क्यों नंबर 2 आया है। तो ये आप ध्यान रखें, ये बहुत बड़ी बात है कि आपका रैंक एग्जाम में क्या आ रहा है। सिलेक्शन से बड़ी बात होती है रैंक, और रैंक आपको कौन देगा? Economics. क्यों? आपका पूरा मार्क्स इधर टिका हुआ है 80 नंबर। मैंने क्या कहा, अगर आप श्योरली पढ़ रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, कैलाश जी राम राम, तो आपको 80 में से 80 मिलेगा, कोई डाउट ही नहीं है। इधर भी आप देखें तो यूपीएससी की बात आप करें तो यूपीएससी में भी इस बार आप देखें 18 क्वेश्चन economics के आए हैं और कुछ बच्चे मेरी बात हुई थी 18 में से 18 क्वेश्चन सही करके आ रहे हैं, तो उनका सिलेक्शन श्योर हो रहा है। और मेंस की आप बात करें तो 150 मार्क्स का economics उधर आता है। अब 150 मार्क्स का economics जिसका आ रहा हो तो अब आप सोचिए 150 में से 150 या 140 भी अगर मार्क्स बच्चा लेकर आ रहा है तो उसका रैंक कितना ऊंचा जाएगा, ये सोचने वाली बात है। तो ऐसा नहीं है कि economics एक ही, और आप खुद सोचिए जो economics क्यों नहीं इतना वेटेज रखेगा। आप अपनी economics के कारण लाइफ चलाते हैं, आप बाजार जाते हैं, कुछ खरीदते हैं, economics वहां काम आती है। आप घर पे आते हैं, अपना पैसा चेक करते हैं, economics वहां काम आती है। इन्वेस्टमेंट कहां करना है, अगर आपने एक लाख रुपए आपको मिल गए तो उसका एफडी कराना है, उसका इन्वेस्टमेंट करना है, उस एक लाख रुपए को ब्याज पे चलाना है, कितना ब्याज मिलेगा, उस एक लाख रुपए को सेव करके रखना है। अभी मार्केट में मंदी है तो आपने पैसे को बचा के रखा, या उस एक लाख रुपए से कुछ इन्वेस्टमेंट करना है, या उस एक लाख का डिमांड बढ़ने से आपको आ, कुछ कंजम्पशन करना है। तो जिंदगी economics है, लाइफ इज economics, आपके साथ जुड़ी हुई है economics. आप इससे पीछा नहीं छुड़ा सकते कि आ, भाई चलो ठीक है, मैं तो एग्जाम पास करने के लिए पढ़ूंगा और एग्जाम में मुझे कुछ लोग क्या करते हैं, ज्यादा इंटेलिजेंसी शो करते हैं कि ठीक है यार तीस क्वेश्चन आ रहे हैं, काम करेंगे, इतना पढ़ेंगे, पंद्रह तो सही हो जाएंगे। मैं आपको बता दूं, और जब वो पेपर दे के आते हैं तो जो एक अच्छा विद्यार्थी है उसके तीस में से तीस सही होते हैं और उनके पंद्रह में से भी दस सही होते हैं। तो आप सोचिए बीस क्वेश्चन का जो फर्क है वो उन, उसको तो सिलेक्शन दे देगा और इसको बाहर कर देगा कंपटीशन से। तो ये गलती ना करें। बीपी कैलाश जी को राम राम। बीपी सिंघानिया जी, आप हैं तो सब मुमकिन है, आप हमारी समस्याओं का समय समय पर निराकरण मिलता रहे। बीपी जी बहुत बहुत धन्यवाद विश्वास के लिए। मैं हूं आपके साथ और हमेशा रहूंगा, और समस्याएं हैं तो समाधान भी होगा, आप निश्चिंत रहें। शुक्रिया। चिंटू शर्मा जी, गुड सर। चिंटू जी कह रहे हैं जी सर जी। चिंटू जी बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए, आपका भी बहुत आभार मैं व्यक्त करता हूं आप सभी को मेरी तरफ से। तो आप खुद सोचिए, ये आधा अधूरा मन लेकर सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है। अगर कोई ये सोच के बैठा हो कि सर मैं तो है ना इस तीस में से है ना सिर्फ दस क्वेश्चन सही कर दूंगा, बाकी बीस छोड़ दूंगा। अरे जब तीस में से तीस हो सकते हैं तो दस पे क्यों अटके? जब अस्सी में से अस्सी आ सकते हैं तो बीस नंबर लेके क्यों खुश हो जाएं? इतना कोई कठिन सब्जेक्ट नहीं है यार, सिंपल मैथमेटिक्स है, सिंपल। और ऐसा विषय जो एक बार समझ में आ गया तो बेचारा दोबारा रिवीजन भी नहीं मांगता। इससे बड़ी क्वालिटी और क्या होगी बताओ। ऐसा सब्जेक्ट है economics, अगर एक बार आपने इसके कॉन्सेप्ट्स पकड़ लिए तो फिर आपको रिवीजन की भी नीड नहीं है। ये मैं लिख के दे रहा हूं बात आपको आज, ये मेरा पहला सेशन है आपके साथ लाइव, आप मेरी बात को ध्यान रखना। अगर आपका economics का बेसिक बहुत स्ट्रांग है, कॉन्सेप्ट जबरदस्त तरह से आपने पढ़ रखे हैं, तो आप लिखवा लीजिए कागज पे कि आपको economics का रिवीजन करने की भी जरूरत नहीं है और आप economics के बादशाह बन जाएंगे, ये तय बात है। तो इतना अच्छा सब्जेक्ट, इतना प्यारा सब्जेक्ट, और फिर डर कैसा?
और हम हैं ना तो डर कैसा। सूर्य शेरावत जी कह रहे हैं आपके होते हुए कोई टेंशन नहीं है सर। बिल्कुल सूर्य जी, आपकी टेंशनों को कम करने ही मैं आया हूं। और ये टेंशन जो है ये सिर्फ और सिर्फ अल्पकालिक है, थोड़ी देर के लिए है। जैसे रेपो रेट होता है ना, शॉर्ट टर्म पीरियड, अल्पकालिक रेट, वैसे ये टेंशन अल्पकालिक है, दीर्घकालिक नहीं है। मलखान जी कह रहे हैं सर रेगुलर क्लास कब से स्टार्ट होगी? आज से हो तो गई है। मलखान जी नींद से जागिए, ये क्लास रेगुलर ही चलेगा। अब मैं आपको रोज मिलूंगा, बशर्ते आप जुड़े रहे मेरे साथ। इस शानदार लाइव एक्सक्लूसिव कवरेज के ऊपर अपने कमेंट जरूर देते रहें। चलिए, तो इतने प्यारे विषय को हम पकड़ के रखेंगे, ठीक है। अच्छा, एक और बात मैं आपको बता दूं कि जब आप economics को पढ़ लेंगे तो मैं कुछ न्यूज़पेपर लिख रहा हूं यहां पर, the Hindu, Times of India, Economic Times, Dainik Jagran, Jansatta, Dainik Bhaskar और राजस्थान पत्रिका। अब आप समझिए, इन सब ये जितने भी ये टॉप क्लास न्यूज़पेपर हैं इंडिया के। सोनू मीना राम राम, कैसे हैं सोनू जी? बढ़िया। ये टॉप क्लास न्यूज़पेपर हैं राजस्थान इंडिया लेवल के, जो आपको यूपीएससी और आरपीएससी की तैयारी में बहुत हेल्प करते हैं। इन सभी अखबारों की एक कॉमन बात है कि इन अखबारों में एक पेज आता है, उस पेज के ऊपर लिखा रहेगा बिजनेस, या फिर पत्रिका में क्या लिखा रहेगा? व्यापार। दैनिक भास्कर में क्या लिखा रहेगा उस पेज के ऊपर? व्यापार, ठीक है। बाकी इंग्लिश के न्यूज़पेपर में क्या लिखा रहेगा? बिजनेस। दैनिक जागरण में क्या लिखा रहेगा? आर्थिक जगत। क्या लिखा रहेगा? आर्थिक जगत। और वहां पर उस पन्ने में पूरी economics होती है। सोने का भाव कितना चल रहा है, शेयर मार्केट कितना लुढ़क गया, आठ करोड़ उद्योगों का उत्पादन कितना गिर चुका है, ठीक है। आप खुद देखें रेपो रेट कितने प्रतिशत कटौती की गई, मार्जिनल स्टैंडर्ड फैसिलिटीज का क्या फायदा है, ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या हो रहे हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड क्या कर रहा है, ये तमाम Economics की जो न्यूज है वो आपको यहां मिलेगी। और द हिंदू का बिजनेस का जो पन्ना आता है वो बड़ा खतरनाक आता है, आप देखें तो। और सबसे अच्छी बात मुझे जो लगती है कि इसमें न्यूज होती है Economics की, उसके अलावा एक अच्छे इकोनॉमिस्ट की एक आर्टिकल आता है हर अखबार के अंदर। एक बढ़िया आर्थिक विशेषज्ञ जिसको आर्थिक मामलों की जानकारी हो और अच्छा व्यक्ति हो, उसके विचार आते हैं किसी विषय के ऊपर। जैसे दो दिन पहले आरबीआई ने मौद्रिक नीति तय की और उसमें रेट्स को कट ऑफ करने से मना कर दिया, तो उसके ऊपर अगर आप आज देखें तो एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं, आपने नाम सुना होगा, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर भी रह चुके हैं, केसी रंगराजन। तो आज द हिंदू में केसी रंगराजन जी का एडिटोरियल आया है, उसमें उन्होंने पूरा बता रखा है कि मौद्रिक नीति क्यों इस समय महत्वपूर्ण है भारत के लिए। और दैनिक जागरण या जनसत्ता या पत्रिका देखें तो पत्रिका में भी आज एक न्यूज आई है बिजनेस कॉलम में कि जो भारत के कुछ बंदरगाहों को ब्लू फ्लैग पोर्ट, भारत के बंदरगाह क्या, भारत के बीचों को ब्लू फ्लैग बीच डिक्लेयर किया गया है और उसको ब्लू इकोनॉमी से जोड़ के देखा जा रहा है, नीली अर्थव्यवस्था से जोड़ के देखा जा रहा है। तो ये सब कब क्लियर होगा? ये सब तब क्लियर होगा जब आपने बेसिक पढ़ रखे होंगे Economics के। अगर आपने Economics के बेसिक पढ़ रखे हैं, आ, कुछ प्रश्न है, सॉरी मैं दो मिनट आपको रोक रहा हूं बच्चों। आ, मलखान जी कुछ पूछ रहे हैं, सर क्लास का टाइम क्या रहेगा डेली का? आ, मलखान जी हमारी वेबसाइट पे अपडेट रहिए, हमारे आरएस के इस चैनल पर, यूट्यूब के इस लाइव चैनल पे आप अपडेट रहे, आपको वहां पर मेरे थंबनेल और मेरी टाइमिंग क्लास की मिल जाएंगी। बाकी बकायदा तो यही रहेगा वैसे ज्यादातर। हेमलता जी गुड इवनिंग आपको, Motilal ji thank you, Dinesh Sharma आठ को, आठ को, हाँ आठ बंदरगाहों को, बीच को, बिल्कुल दिनेश वेरी गुड। चलिए, तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आपको इन अखबारों के एडिटोरियल अभी भले ही डरावने लग रहे हों, आपको इन अखबारों के एडिटोरियल अभी भले ही डरावने लग रहे हों, परेशान कर रहे हों, डरा रहे हों, कुछ समझ में नहीं आ रहा हो, तो घबराने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपका बेसिक तैयार नहीं है, आपको पता ही नहीं ब्लू इकोनॉमी क्या होती है, तो आप कैसे समझ पाओगे ब्लू इकोनॉमी के आर्टिकल को, बताइए मुझे। आपको पता ही नहीं ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है, तो आप कैसे समझ पाएंगे ओपन मार्केट ऑपरेशन के आर्टिकल को? तो आर्टिकल तब समझ में आते हैं न्यूज़पेपर्स के जब आपका बेसिक स्ट्रांग हो।
और जैसा कि थोड़ी ही देर पहले मुझे किसी ने कहा था, आ, मैं उन व्यक्ति का नाम भूल गया, माफी चाहता हूं, थोड़ी ही देर पहले मुझे उन्होंने कहा था, आ, एक मिनट बस, आ, हाँ आशुतोष जी ने कहा था कि सर इस बार प्रैक्टिकल प्रश्न पूछे गए हैं आईएएस में। तो वो जो प्रैक्टिकल प्रश्न है ना, वो कब आते हैं, कब आप सॉल्व कर सकते हो, जब आपका बेसिक क्लियर हो। प्रैक्टिकल क्या है, जैसे मैं आपको जोड़ बाकी गुना भाग सिखा रहा हूं तो, और मैं उस जोड़ बाकी गुना भाग में आपको ऐसे बोलूं कि तू बाजार गया, तूने चार कैडबरी इक्लेयर्स खरीदी एक एक रुपए की, तेरे पास दस का नोट था, बता अब तू कितने पैसे वापस घर लेकर आएगा। ये है प्रैक्टिकल क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन आप कब सॉल्व कर सकते हो, जब आपको जोड़ बाकी गुना भाग का बेसिक आता हो। तो वैसे ही economic का, economics का बेसिक अगर आप सीखेंगे तो आपको बहुत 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 सपोर्ट मिलेगा, बहुत ज्यादा चीजें आपको सीखने को मिलेंगी। आपको यह भी सीखने को मिलेगा, economics सीखने के बाद आपको यह भी सीखने को मिलेगा कि क्यों किसान मंडियों के बाहर जाकर अपने उत्पाद बेच सकता है, क्यों आयरन स्टील इंडस्ट्री बंदरगाहों के पास लगाई जाती है, क्यों विश्वेश्वरैया आयरन स्टील या विशाखापट्टनम बंदरगाह के पास आयरन स्टील लगाई गई है। ये सब सीखने को मिलेगा जब आप economics का बेसिक पढ़ेंगे। तो मैं आपको क्या कह रहा था थोड़ी देर पहले कि economics is just like mathematics. अगर आपने सीखा, पकड़ा, कॉन्सेप्ट को समझा, तो तो इस फील्ड के आप बादशाह हैं। और ना सिर्फ इस फील्ड के, बल्कि मैं क्या कह रहा हूं आपको, एग्रीकल्चर आपका स्ट्रांग होगा, एग्रीकल्चर बहुत मजबूत होगा, बहुत। और इस बार प्रीलिम्स में एग्रीकल्चर से बारह क्वेश्चन आए हैं और बारह के बारह economics से बेस्ड है। एक क्वेश्चन अलग है, ग्यारह क्वेश्चन economics से बेस्ड है अगर आप देखें तो, ठीक है। उसके बाद दूसरा आपका इंडस्ट्री मजबूत होगा, उद्योग, उद्योग मजबूत होंगे। तो और उद्योग से इस बार छह क्वेश्चन आए हैं प्रीलिम्स में। तो आप ये देखिए, और उन छह के छह economics से रिलेटेड हैं। तो मैं आपको क्या बता रहा हूं कि economics पढ़ने के मल्टी डायमेंशन फायदे हैं, बहुत ज्यादा फायदे हैं। और फिर जब आप economics पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, तो आप चीजों को समझने लगेंगे कि सर इस समय क्यों शेयर बाजार गिरा, सर इस समय आलू महंगे क्यों हो गए, इस समय दाल का भाव क्यों बढ़ रहा है, इस समय सरकार दाल क्यों आयात कर रही है, इस समय सोने के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटीज क्यों लगाई जा रही है, सर चीन से आने वाले माल के ऊपर डंपिंग ड्यूटीज क्यों बढ़ाई जा रही है। तो ये सब तब पता चलेगा ना जब बेसिक सीखेंगे, और मैं आपको बेसिक सिखाने आया हूं।
क्लियर है? मैं आपको बेसिक सिखाने आया हूं और मुझे बेसिक ही सिखाना है। क्यों? क्योंकि मैं विश्वास करता हूं आधार बनाने में, क्योंकि अगर आपका आधार मजबूत है तो बिल्डिंग तो आप खुद बना सकते हैं। अब जब मैंने आपको पढ़ा दिया रेपो रेट के बारे में, तो रेपो रेट से संबंधित कोई भी आर्टिकल आता है तो उसको पढ़ के उसको समझने की जिम्मेदारी आपकी है, लेकिन वहां बेसिक मेरा काम आएगा रेपो रेट का जो मैंने पढ़ाया है आपको। तो आप विश्वास रखिए मेरा, मुझसे पढ़ने के बाद इन सब अखबारों के बिजनेस पेज, economics के रिलेटेड पेज आप कभी नहीं छोड़ेंगे। आप जानबूझ के अखबार खोलेंगे तो पहले देखेंगे बिजनेस कॉलम में क्या आया है, आर्थिक जगत में क्या बोला है, व्यापार वाले पेज पे क्या लिखा हुआ है। इतनी मेरी गारंटी है। ठीक है, चलिए आइए अब चलते हैं इधर। देखिए economics, अर्थशास्त्र, ठीक है। चलिए मुझे एक बात बताइए, मैं आज कक्षा में पांच रसगुल्ले लेकर आया हूं। मैं आज कक्षा में पांच रसगुल्ले लेकर आया हूं और मैंने क्या देखा कि कक्षा में दस बच्चे बैठे हुए हैं, कक्षा में दस बच्चे बैठे हुए हैं और सभी बच्चे रसगुल्ले खाना चाहते हैं, सभी बच्चे रसगुल्ले खाना चाहते हैं। अब रसगुल्ले हैं मेरे पास मात्र पांच और बच्चे हैं कक्षा में दस। अब क्या करें? अब रसगुल्ले मेरे लिए हो जाएंगे संसाधन। रसगुल्ले क्या हो जाएंगे मेरे लिए? संसाधन। एक बात और, मैं दोनों लैंग्वेज में पढ़ाता हूं, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, आप देख सकते हैं। इसलिए यह मत सोचना कि सर ऐसा क्यों, ऐसा मेरा आदत है। resourses, संसाधन मतलब resourses. जैसे आपके देश के पास क्या संसाधन है? कोयला, बिजली, पेट्रोल, प्राकृतिक संसाधन, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, नवीकरणीय संसाधन, परंपरागत संसाधन, गैर परंपरागत संसाधन, ये सब क्या है? संसाधन, resourses, जिनके दम पर विकास किया जा सकता है। और इधर बच्चे हैं तो बच्चे क्या हो गए? बच्चे हो गए मेरे लिए जनसंख्या। बच्चे क्या हो गए मेरे लिए? जनसंख्या, पॉपुलेशन, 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 जनसंख्या मतलब पॉपुलेशन। तो अब मेरे ऊपर बड़ी जिम्मेदारी आ गई।
Preeti Sharma right, thank you Preeti, thank you Ramesh, thank you Veeraram ji. अब मेरे ऊपर बड़ी ज़िम्मेदारी आ गई, क्या कि भैया रसगुल्ले हैं पाँच और दस के दस बच्चों को खिलाने हैं, यानी रसगुल्ले जो हैं वो सीमित हैं, लिमिटेड हैं, यानी संसाधन जो होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं? सीमित। क्या होते हैं? सीमित, लिमिटेड। आप समझिए। और जो जनसंख्या होती है, पॉपुलेशन होती है, वो कभी सीमित नहीं होती, वो बढ़ती रहती है, यानी वो क्या होती है? हमेशा असीमित, नॉन लिमिटेड। यानी इसका मतलब कि सीमित संसाधनों का, सुनो ध्यान से, सीमित संसाधनों का वितरण आपको असीमित जनसंख्या में करना है, यही है economics अर्थशास्त्र, यही है economics अर्थशास्त्र। तो अर्थशास्त्र हमें क्या सिखाता है? अर्थशास्त्र हमें सिखाता है कि संसाधनों का, resources का उस देश की संपूर्ण जनसंख्या में समान रूप से वितरण, जिस विज्ञान की शाखा में आप पढ़ेंगे या जिस विषय की शाखा में आप पढ़ेंगे वो विषय है economics अर्थशास्त्र। तो एक बात बताइए, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि सर रसगुल्ले पाँच हैं, यानी संसाधन सीमित है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है किसी भी economics की। क्यों? क्योंकि भैया संसाधन सीमित है। आज मैं सोच लूँ कि मुझे हर व्यक्ति से गरीबी दूर करनी है तो मैं हर व्यक्ति को सौ सौ रुपए देना शुरू कर दूँ, पर मैं ऐसा नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि सौ सौ रुपए मेरे पास कहाँ है, सीमित है संसाधन। तो यही तो प्रॉब्लम है economics की। आज आज हर देश की क्या समस्या है economics में कि सर संसाधन सीमित है, और दूसरी तरफ जो जनसंख्या है, आप देख सकते हैं पॉपुलेशन, वो असीमित है, है ना, वो असीमित है। तो सीमित संसाधनों का वितरण असीमित जनसंख्या के अंदर करना, यही है economics अर्थशास्त्र। अर्थात ये आप समझ सकते हैं कि आपको पाँच रसगुल्ले दस बच्चों में बांटने हैं, तो आप क्या करेंगे? अब आप एक प्लानिंग करेंगे। अब आपने क्या करी? आपने एक प्लानिंग करी। प्लानिंग मतलब नियोजन। नियोजन क्या होता है? नियोजन होता है प्लान करना कि कैसे कैसे काम होगा। आपने प्लानिंग करी, आपने पाँच रसगुल्लों को आधा आधा काट दिया, तो पाँच रसगुल्लों के कितने टुकड़े हो गए? दस टुकड़े।
और प्रत्येक बच्चे को एक एक टुकड़ा दे दिया गया। तो बताओ दस के दस बच्चों ने रसगुल्लों का आनंद लिया या नहीं लिया? लिया या नहीं लिया? तो ये जो प्लानिंग आपने करी, ये जो प्लानिंग आपने यहां पर करी, या मैं कहूं कि ये जो प्लानिंग आप कर रहे हैं, तो ये वाला जो एरिया है प्लानिंग वाला, ये जो आर्थिक प्रक्रियाएं चल रही हैं, ये जो प्लानिंग आप कर रहे हैं, ये पूरा कहलाता है economic प्लानिंग। Economic प्लानिंग, आर्थिक नियोजन। क्या कहलाता है? आर्थिक नियोजन। क्या कहलाता है? आर्थिक नियोजन। भाई नियोजन क्या है? नियोजन प्लानिंग है। मैंने क्या करा, पांच रसगुल्ले के आधे आधे टुकड़े कर दिए, ठीक है। जब पांच रसगुल्ले के आधे आधे टुकड़े कर दिए तो प्रत्येक बच्चे को रसगुल्ला उपलब्ध हो गया, उपलब्ध हो गया। तो सभी बच्चों के पास रसगुल्ला पहुंच गया, पहुंच गया। तो जब सब बच्चों के पास रसगुल्ला पहुंच गया तो संसाधनों का वितरण क्या जनसंख्या में हो गया, नहीं हो गया? हो गया। यानी सीमित संसाधनों को असीमित जनसंख्या तक पहुंचाना ही अर्थशास्त्र है, economics है। Economics क्या है? Economics संसाधनों को जनसंख्या तक पहुंचाने का एक रास्ता है। Economics क्या है? Economics सीमित संसाधनों को असीमित जनसंख्या तक पहुंचाने का रास्ता है। और इसके लिए क्या करनी पड़ती है? प्लानिंग करनी पड़ती है, नियोजन करना पड़ता है कि ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा। और जो प्लानिंग यहां करी जाती है उस प्लानिंग को बोलते हैं economic प्लानिंग, आर्थिक नियोजन। क्या बोलते हैं? आर्थिक नियोजन। तो मुझे एक बात बताइए, अगर मैं ऐसे बोलूं कि आर्थिक नियोजन क्या है, मैं आपसे बोलूं कि आर्थिक नियोजन सीमित संसाधनों को असीमित जनसंख्या में वितरित करने की एक योजना है, एक क्रियाविधि है, एक कार्य पद्धति है। तो क्या मैंने गलत बोला क्या? मैंने गलत बोला क्या? अब इसी बात को यूपीएससी ने पूछ लिया। यूपीएससी पूछता है आर्थिक नियोजन, यूपीएससी पूछता है आर्थिक नियोजन है। यूपीएससी पूछता है आर्थिक नियोजन है, economic प्लानिंग है। ऑप्शन ए यूपीएससी देता है संसाधनों का दोहन। फिर यूपीएससी अगला ऑप्शन देता है संसाधनों का प्रबंधन, फिर यूपीएससी तीसरा ऑप्शन देता है संसाधनों का विलुप्त होना। फिर यूपीएससी अगला ऑप्शन देता है संसाधनों का असमान वितरण। चलिए फास्ट आंसर दीजिए। आर्थिक नियोजन है, इकोनॉमिक प्लानिंग पे बात कर रहा है एग्जामिनर। सेम क्वेश्चन था यूपीएससी ने पूछा था एक बार। इकोनॉमिक प्लानिंग क्या है ये, मतलब वो पूछना चाह रहा है, उससे रिगार्डिंग चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, चारों में से उत्तर क्या होगा, फास्ट। और जो लोग मेरे साथ लाइव में हैं, मुझे उम्मीद है सब लोग उत्तर देंगे। गलत होता है उससे फर्क नहीं पड़ता है, कुछ ना करने से गलत करना ज्यादा सही है। I am waiting for your answers. Very good Preeti, Preeti ji ने बहुत ही जल्दी उत्तर दिया है। सुमन जी का भी उत्तर आ गया है। और जब इस तरह के उत्तर आते हैं तो एक खुशी होती है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मोर खुश होता है बारिश को देखकर। तारावंती जी का भी उत्तर है, सुमन जी का भी है, वीराराम जी का भी है। आ, और सभी के उत्तर में एक सिमिलैरिटी है, सभी का उत्तर एक जैसा है। प्रियंका जी पीके, प्रियंका जी का उत्तर भी बी आ रहा है, ठीक है। रामकेश मीना तीन बार बी बोल रहे हैं वो, बी बी बी, ओके ठीक है Ramkesh ji. This is very good sign that you are doing well, not well, you are doing best. मतलब अगर आप इस तरह से प्रश्नों के उत्तर देने लगेंगे तो ये मान के चलिए कि आप तो टॉपर बन जाएंगे इस विषय के। हेतराम जी का भी उत्तर आ चुका है बी, लेकिन उनका उत्तर सबसे अलग है क्योंकि उनका उत्तर कैपिटल बी है। मैं मजाक कर रहा हूं, ठीक है। <laughs> बी। चलिए बाकी के उत्तर आते रहेंगे, अपन देखते हैं इधर, बाकी लोग भी ट्राई करते रहें। आर्थिक नियोजन क्या है, थोड़ी देर पहले ही अभी मैंने आपसे साथ डिस्कस किया था क्या है आर्थिक नियोजन। मैंने बताया था कि असीमित संसाधन जो हैं, सॉरी सीमित संसाधन जो हैं, उनको आपको असीमित जनसंख्या में पहुंचाना है। यह तो है अर्थशास्त्र कि आपके पास संसाधन सीमित है, उधर असीमित जनसंख्या है। अब जो आप प्लानिंग करेंगे, जो आप प्लानिंग करेंगे कि कैसे संसाधनों को जनसंख्या तक पहुंचाया जाए, प्रीति जी का भी और रामेश रमेश जी का भी उत्तर आ गया है।
कि कैसे इन सीमित संसाधनों को वहाँ पहुँचाया जाए, ऐसी कौन सी क्रिया की जा सकती। जैसे मैंने किया, मैंने क्या करा, मैंने पाँच रसगुल्लों के आधे आधे टुकड़े कर लिए। तो अगर मैंने एक रसगुल्ले के दो टुकड़े कर लिए तो पाँच रसगुल्ले के कितने रसगुल्ले हो गए? दस रसगुल्ले हो गए। अरे हो गए नहीं हो गए? तो ये जो काम मैंने किया, ये जो क्रियाविधि मैंने की, ये मैंने क्या किया? मैनेजमेंट किया। मैनेजमेंट किसका किया? संसाधनों का। संसाधन क्या है यहाँ पे? रसगुल्ला। तो अब ऑप्शन देखिए आप, ऑप्शन एक है संसाधनों का दोहन। दोहन होता है उनका अत्यधिक उपयोग करना, ये हो नहीं सकता। ऑप्शन सी देखते हैं पहले, संसाधनों का विलुप्त होना, ये तो है ही नहीं। संसाधनों का असमान वितरण, कई लोगों ने एक बार यहाँ सोचा होगा कि सर ये हो सकता है, लेकिन यहाँ पर इसको देखो, ये असमान है, और मैंने कहा था समान वितरण होना चाहिए, ये तो आपका संविधान भी कहता है सामाजिक न्याय, तो <coughs> ये भी नहीं हो सकता। तो बचा ये संसाधनों का प्रबंधन। प्रबंधन मतलब मैनेजमेंट। बिल्कुल, तो इस प्रश्न का जो उत्तर है, इस प्रश्न का जो उत्तर है वो कुछ इस तरह से बी रहेगा। ये आप देख सकते हैं ओएमआर में बी फिलअप होता हुआ, बहुत ही सुंदर तरह से फिलअप कर रहे हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर रहेगा बी। अभी भी कुछ छोटा मोटा कार्यविधि रह गई है, अब तो सही है। इस प्रश्न का उत्तर होगा बी। बी का मतलब है संसाधनों का प्रबंधन। और लास्ट में सीमा जी का भी उत्तर आ गया है। और आप सभी को ढेरों ढेरों शुभकामनाएँ और बधाई पहला प्रश्न सही करने के लिए। बोलते हैं ना, पहला चीज सही होना चाहिए, पहला आ, क्या बोलते हैं, पहला पहला आ, बोलते हैं कुछ ऐसा कि पहला चीज सही होना चाहिए, तो वो आ, आप बिल्कुल सही दहलीज पे खड़े हैं। अब बस ऐसे ही चीजों को समझते रहें तो आपका काम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है पक्का? अब मैं आगे चल रहा हूँ, अब देखना मैं आपको थोड़ा सा लेवल अपग्रेड करता हूँ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, इधर देखिए क्या होता है। ये एक देश है, ये एक देश है, ठीक है। इस देश के अंदर बहुत सी आर्थिक क्रियाएँ हो रही हैं। इस देश के अंदर बहुत सी आर्थिक क्रियाएँ हो रही हैं। आर्थिक क्रियाएँ जैसे इस देश के अंदर तरह-तरह के उद्योग काम कर रहे हैं। इस देश के अंदर बैंकिंग सिस्टम है एक प्रकार का।
ठीक है, इस देश के अंदर व्यापार हो रहा है, ट्रेड बिजनेस हो रहा है। तो आप देखिए कि इस देश के अंदर आर्थिक क्रियाएं चल रही हैं और किसी भी देश के अंदर होने वाली समस्त आर्थिक क्रियाएं, इकोनॉमिक प्रोसेस, किसी भी देश के अंदर होने वाली समस्त आर्थिक क्रियाएं उस देश की अर्थव्यवस्था कहलाती है, उस देश की अर्थव्यवस्था कहलाती है। इंग्लिश में बोलूंगा तो this is economy, economy, economy कि किसी भी देश के अंदर होने वाली समस्त आर्थिक क्रियाएं, आप समझिए मेरी बात को, किसी भी देश के अंदर होने वाली समस्त आर्थिक क्रियाएं उस देश की अर्थव्यवस्था कहलाती हैं, उस देश की इकोनॉमी कहलाती हैं। जैसे उस देश में उद्योग चल रहे हैं, उस देश का बैंकिंग सिस्टम काम कर रहा है, उस देश में चीजों का व्यापार हो रहा है और भी अन्य आर्थिक क्रियाएं हो रही हैं। आर्थिक का मतलब होता है धन से संबंधित। आर्थिक का मतलब क्या होता है? धन से संबंधित। इकोनॉमिक या आर्थिक का मतलब होता है हमेशा धन, पैसे से संबंधित। तो आज के बाद अगर आपके कानों में शब्द जाए आर्थिक, तो आप समझ जाना बात पैसे की हो रही है। मैं बोलूं कि मैं आर्थिक रूप से बहुत मजबूत हूं, मतलब पैसे से मजबूत हूं, पैसा है। मैं बोलूं कि सचिन तेंदुलकर आर्थिक रूप से बहुत सशक्त है, मतलब वो आर्थिक रूप से बहुत मजबूत है। तो किसी भी देश के अंदर होने वाली आर्थिक क्रियाएं, यानी सारा पैसे से संबंधित जो भी काम चल रहा है किसी भी देश के अंदर, वो सारी क्रियाएं उस देश की अर्थव्यवस्था कहलाती है, इकोनॉमी कहलाती है। तो एक बात मेरे समझ में आई, इकोनॉमी अर्थव्यवस्था अलग है और अर्थशास्त्र economics अलग है। इकोनॉमी अलग है और अर्थशास्त्र economics अलग है। कुछ पता पड़ा? इकोनॉमी एंड economics दोनों में बहुत अंतर है। क्या अंतर है? Economics क्या है? ये देखो, ये economics है, दिखा। अच्छा, इकोनॉमी क्या है? ये इकोनॉमी है। अर्थव्यवस्था को इंग्लिश में बोलते हैं इकोनॉमी और अर्थशास्त्र को इंग्लिश में बोलते हैं economics.
तो अर्थशास्त्र एक विषय है, सब्जेक्ट है, उसके अंदर क्या आता है? इकोनॉमी आता है, अर्थव्यवस्था आता है। और आपका एग्जामिनर अगर मान लो डेढ़ सौ में से तीस क्वेश्चन पूछ रहा है economics के, तो ये मान के चलिए कि तीस में से उनतीस क्वेश्चन, इधर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट जगह खड़े हैं क्लास के, बहुत खतरनाक क्षण चल रहा है क्लास का, बड़ा ही क्लंचिंग मूवमेंट चल रहा है इस समय, थोड़ी सी भी लापरवाही आपकी जान ले सकती है परीक्षा भवन के अंदर, सतर्क रहें। देखिए डेढ़ सौ में से तीस क्वेश्चन आते हैं economics के आरएस में, उन तीस में से उनतीस क्वेश्चन अकेले फिक्स है, कहां से आएंगे? इकोनॉमी से। कहां से आएंगे? इकोनॉमी से। यानी आपके मन में एक बात आ रही होगी कि सर इसका मतलब आप ये कहना चाहते हो कि हमारे लिए economics इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इकोनॉमी इंपॉर्टेंट है। मैं बिल्कुल यही कहना चाह रहा हूं। Ramraj Meena, welcome sir. Ramraj ji स्वागत है आपका इस शानदार ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। कैसे हैं आप सब? तो देखिए मैं आपसे यही कहना चाह रहा हूं, कैसे हैं आप सब ये नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आपका एग्जामिनर सिलेबस में इंडियन इकोनॉमी लिख के पूछता है, भारतीय अर्थव्यवस्था लिख के पूछता है। आप सिलेबस को देखना, सिलेबस में economics कहीं नहीं लिखा हुआ, जबकि आप कहीं भी जाओगे आपको क्या बोलते हैं, economics कौन पढ़ा रहा है, economics आपको पढ़ना ही नहीं है। आप समझ रहे मेरी बात? आपको economics का एक सेक्शन आता है, economics के अंदर थोड़ा जाना है और एक विषय है economics के अंदर। जैसे मैं आपके कहूं कि आपका घर, तो आपका घर हो गया economics, और आपका बेडरूम जो घर का सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो हो गया इकोनॉमी। तो एग्जामिनर सीधा बेडरूम में आता है, वो घर में नहीं आता, ठीक है। तो आपको पूरा फोकस लेकर चलना है इकोनॉमी के ऊपर। और अगर आप सिलेबस पे गौर फरमाएंगे तो सिलेबस में लिखा हुआ है इंडियन इकोनॉमी, भारतीय अर्थव्यवस्था।
अगर आप देखें तो सिलेबस में लिखा हुआ है इंडियन इकोनॉमी, भारतीय अर्थव्यवस्था। और अर्थव्यवस्था जो है उसका मतलब है किसी भी देश में होने वाली समस्त आर्थिक क्रियाएं। मतलब पैसा, आर्थिक मतलब आप समझ गए, आर्थिक बोलते समझ जाना है। अगर रात को 12 बजे भी कोई पूछे आर्थिक मतलब तो उसको बोलना आर्थिक मतलब पैसा, मतलब पैसे की बात कर रहा है तो आर्थिक, आर्थिक मतलब पैसा, पैसा मतलब आर्थिक। तो किसी भी देश के अंदर घटने वाली समस्त आर्थिक क्रियाएं उस देश की अर्थव्यवस्था बनाती हैं। यानी पैसे से संबंधित जो भी काम इस देश में हो रहा है, पैसे से संबंधित जो भी काम इस देश में हो रहा है वो इस देश की इकोनॉमी है। तभी आप देखो सिलेबस में क्या लिखा रहता है, इंडियन इकोनॉमी ऊपर लिखा रहता है, उसके नीचे क्या लिखा रहता है, बैंकिंग। बैंकिंग में किसका लेन देन करते हो? समोसों का, रसगुल्लों का, पैसों का, आर्थिक। समझ में आया? बैंक में किसका लेन देन होता है? पैसों का, आर्थिक। सिलेबस में आप देखोगे तो आपको नजर आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, budget. budget में किसके बारे में बात की जाती है? पैसे के बारे में। इतना पैसा आएगा, इतना पैसा यहां यहां खर्च करना है। तो ये सब क्या है? अर्थव्यवस्था। ये सब क्या है? आर्थिक क्रियाएं। और ये सब जिस विषय के अंदर आ रहे हैं, ये सब जिस विषय के अंदर आ रहे हैं वो विषय है economics, अर्थशास्त्र। क्यों? क्योंकि आर्थिक क्रियाएं जो होंगी वो आर्थिक क्रियाएं इसीलिए तो होंगी कि जो सीमित संसाधन है वो असीमित जनसंख्या तक पहुंच जाए। इसलिए तो होंगी आर्थिक क्रियाएं कि जो सीमित संसाधन है वो असीमित जनसंख्या तक पहुंच जाए। यही आर्थिक क्रियाएं हैं। याद करो इकोनॉमिक प्लानिंग, आर्थिक नियोजन, पैसे का ऐसा मैनेजमेंट करो कि पैसा सबको मिल जाए। जैसे देखो पचास रुपए हैं और पचास रुपए दो जनों में बांटने हैं, ठीक है, तो पचास रुपए, रुपए मतलब आर्थिक, और मैं क्या करूंगा, पचास दो में बांटने हैं तो आधे आधे कर दूंगा। अरे आधे आधे कर दूंगा ना, तो ये मैंने क्या करी, क्रिया। क्या करी? आर्थिक क्रिया। और किसी भी देश में होने वाली आर्थिक क्रिया क्या है? उस देश की अर्थव्यवस्था। समझो, कॉन्सेप्ट को समझो। तो मैंने आर्थिक क्रिया करी यानी अर्थव्यवस्था की बात करी। अब ये क्रिया क्या है, ये क्या है? ये है प्रबंधन। प्रबंधन मतलब मैनेजमेंट।
मैनेजमेंट मतलब प्लानिंग, प्लानिंग मतलब नियोजन। मैंने संसाधन, आप इसको संसाधन मानो और ये जनसंख्या, मैंने संसाधनों को जनसंख्या तक पहुंचाने के लिए एक विशेष प्रकार का नियोजन किया। और आपके पास संसाधन क्या है? आर्थिक पैसा, आर्थिक, तो वो आर्थिक क्रिया हो गई और इसको क्या बोल दोगे? आर्थिक नियोजन। समझ में आया? समझ में आया? तो ये जो बीच में चल रहा है ना, ये सब, ये इकोनॉमी है। और ये जो आप कर रहे हो या ये जो करना है कि संसाधनों को जनसंख्या तक पहुंचाना है, ये अर्थशास्त्र है। पर बीच में जो आर्थिक क्रियाएं होंगी इनको यहां से यहां तक पहुंचाने के लिए, वो आर्थिक क्रियाएं अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी है। आपको इकोनॉमी और economics में फर्क पता होना चाहिए। इकोनॉमी और economics में फर्क पता होना चाहिए। Economics अगर समुंदर है तो इकोनॉमी उस समुंदर का एक छोटा द्वीप समूह है। पिक्चर को क्लियर करते चलो, चीजों को क्लियर करते चलो। और आपका सिलेबस कहां टिका हुआ है? आपका सिलेबस टिका हुआ है इकोनॉमी में। लेकिन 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 सर, जब सिलेबस में ही इंडियन इकोनॉमी, भारतीय अर्थव्यवस्था लिखा हुआ है, तो फिर एक बात बताओ, हमें अर्थशास्त्र क्यों पढ़ाया जाता है? Economics क्यों पढ़ाई जाती है? सीधा ही इकोनॉमी पढ़ा दो ना, आपका टाइम वेस्ट हो ना हमारा टाइम वेस्ट हो। ऐसा सही है ना कि सर जब सिलेबस में ही इकोनॉमी लिखा हुआ है, एग्जाम में क्वेश्चन ही इकोनॉमी से आना है, तो फिर हम economics क्यों पढ़ें, क्यों पढ़ें? इधर देखो, मैंने क्या कहा कि economics समुंदर है। समझो यार, चीजों को समझो, समोसे बाद में खा लेना। Economics एक समुंदर है और सुनो ध्यान से, economics एक समुंदर है और इकोनॉमी उस समुंदर के अंदर स्थित एक द्वीप समूह है, आइलैंड है। अब मुझे एक बात बताओ, उस आइलैंड तक पहुंचने के लिए, उस द्वीप समूह तक पहुंचने के लिए क्या आपको समुंदर में उतरना पड़ेगा या नहीं उतरना पड़ेगा? या हेलीकॉप्टर नहीं है यहां पे, गलत बात, हेलीकॉप्टर नहीं है कि सीधा उस द्वीप समूह पे उतर गए, हेलीकॉप्टर है ही नहीं यहां पर, ये संसाधन नहीं है आपके पास, इतने संसाधन ही तो नहीं है, resourses ही तो नहीं है। तो भैया आपको इस द्वीप समूह पे जाना है तो पहले आपको समुंदर में तैरना पड़ेगा, समुंदर में उतरना पड़ेगा, तब आप उस द्वीप समूह तक पहुँच पाओगे और उस द्वीप समूह की प्रकृति जान पाओगे कि इस द्वीप समूह के आसपास जो समुंदर है उसकी प्रकृति कैसी है, वो कैसा है, वो क्या चाहता है, उसका पानी कैसा है। तो जब आप इकोनॉमी को पढ़ना चाहते हो तो पहले भैया economics को पढ़ना पड़ेगा, पहले हल्का सा economics को पढ़ना पड़ेगा, economics को पढ़ना पड़ेगा। और जब economics को पढ़ लोगे तब यहां से तैरते हुए कहां पहुंच जाओगे? इकोनॉमी में। फिर ये इकोनॉमी आपकी स्ट्रांग बन जाएगी। इसलिए पहले इसको पढ़ना पड़ता है, फिर वहां पहुंचना पड़ता है। पर दोनों में बड़ा अंतर होता है और आपके सिलेबस में तो ये होता है, ये नहीं होता, पर ये नहीं होते हुए भी होता है और ये होते हुए भी है। समझ में आ रहा है? पहले इसको पढ़ो तब ये समझ में आएगा। अब लोग उल्टा करते हैं, सिलेबस क्या बोले, हम सिर्फ सिलेबस पढ़ाएंगे, पढ़ा दो, इकोनॉमी पढ़ा देते हैं, बच्चों को कुछ समझ में ही नहीं आता। और आएगा कैसे जब तक आप यहां टच नहीं करोगे? अरे भैया, जब तक आप मारियो में बंदूक की गोली किस बटन से चलेगी वो ही नहीं पता होगा, तो डायनासोर के पास पहुंचने का मतलब ही क्या रह गया? तो पहले भैया ये पता तो चले कि भैया संसाधन क्या है, संसाधनों का वितरण कैसे करना है। अब उन वितरण को कैसे करना है वो तो यहां पढ़ेंगे, पर उन संसाधनों का वितरण कहां करना है ये तो यहां पढ़ोगे ना। तो पहले यहां पढ़ो, बेसिक यहां से मजबूत करो, फिर यहां जंप करो। अब आप लोग क्या करते हो, आपकी गलती भी नहीं है, सभी लोग क्या करते हैं, सीधा पहले ये पढ़ाते हैं। क्यों? क्योंकि सिलेबस में इकोनॉमी लिखा हुआ है, हम तो इकोनॉमी पढ़ाएंगे, हम economics नहीं पढ़ाएंगे। गलती मत करो। ये तभी मजबूत होगा जब ये मजबूत होगा, यानी जब आप समुंदर से दोस्ती कर लोगे तो उसके द्वीप समूह से तो दोस्ती अपने आप ही हो जाएगी ना, क्योंकि समुंदर खुद आपको द्वीप समूह गिफ्ट कर देगा। तो जब आप economics को स्ट्रांग कर लोगे तो यहां तो वैसे ही पहुंच जाओगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको कुछ समझ में आ रहा होगा। और दिनेश सैनी का एक कमेंट है, सर जहाज से उतर जाएंगे। और दिनेश जी, मैंने पहले भी कहा था संसाधन सीमित हैं, हेलीकॉप्टर और जहाज आपको नहीं मिल सकते। यही तो विडंबना है कि संसाधन नहीं है आपके पास, आपके पास सिर्फ आपके हाथ पांव हैं और तैर के ही जाना पड़ेगा, कोई जहाज नहीं है।
हेमलता वर्मा जी कह रही है वी हैव टू स्विम. बिल्कुल सही कह रही है मैडम, बिल्कुल सही कह रही है हेमलता जी कि आपको तो स्विम करना ही पड़ेगा और बिना स्विम करे आप नहीं पहुँच सकते द्वीप समूह तक। और जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए थे उन सबको मेरी तरफ से शुभकामनाएँ। मैं उम्मीद करता हूं आज का सेशन आपको समझ में आया होगा, तो प्लीज कमेंट जरूर करें, आज के सेशन के बारे में कमेंट जरूर करें और फेसबुक पे भी आप जाके कमेंट कर सकते हैं और यहां भी आप कमेंट कर सकते हैं लाइव सेशन में। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Please, I am waiting for your doubts and I am here to clear your doubts. Please ask your doubts. Dinesh Saini ji कह रहे हैं सर स्विम करना तो आप ही सिखाओगे। बिल्कुल मैं ही सिखाऊँगा दिनेश जी, बस कॉस्ट्यूम आपको लेके आना है। राकेश जी थैंक यू. प्रीति जी जय हिंद। प्रीति जी आपको भी जय हिंद। चलिए, बहुत ही आ, मजेदार रहा आपके साथ ये जुड़ाव मेरा, और कल फिर इसी टाइम पे चार बजे आपके साथ लाइव पुनः जुड़ेंगे और लेके चलेंगे आपको Economics की शाखाओं की तरफ, the branches of economy, micro economics, macro economics, और वहाँ से हम शुरू करेंगे डिमांड सप्लाई मैकेनिज्म। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ाई में व्यस्त रहें। Be safe and be positive. Thank you so much. आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। कल फिर मिलते हैं इस टाइम पर, तब तक के लिए नमस्कार।